आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ क्रेम चीज की रेसिपी आज हम हॉममेट क्रेम चीज बनाना सिखेंगे स्टार्ट करते हैं रेसिपी को उसके लिए सबसे बहले हैं आपर हमेंने एक किलो दहीं लिया है जिसको हमने एक बरतन में मलमल के कपड़े के अंदर इस तरीके से डाल देंगे और उपर से जो हम गिरा लगा लेंगे इस तरीके से के जैसे को यह लटकना चाहिए ताकि जो इसका पानी है वो नीचे से निकलता रहे इस तरीके से उपर से हमने गिरा लगा दी है अब किसी भी जो है वो लंबाई वले बरतन में मैंने यहाँ पर बॉटल लिया है लंबाई में ताकि यह आप देख सकते हैं कि इसका पाने इस तरीके से निकलता रहेगा आप किसी भी लंबाई वले जग में या इस तरीके से किसी भी जो आपके बस बोटल हो किसी भी चीज में इस तरीके से लटका देंगे उपर जो है वो यहाँ स्पून या लकड़ी की मदश से यहाँ पर इस तरीके से इसको लटका के इसके उपर रख देंगे ताकि लटकता रहे और इसका जो एक्स्ट्र पानी है वो दहीं का निकलता रहा है इच्छे लेंजी ये डन हो गया और अब हम इसको तकरीबन 24 घंटे के लिए फ्रीज में रख देंगे ठीक है ये हमारा जो है वो पहला स्टेप होगा यहां पर मैंने इसको फ्रीज में रख दिया है अब ने तकरीबन 24 घंटे बाद जब मैंने इसको निकाला तो आप देख सकते हैं किसका तमाम एक्स्ट्र पानी जो है वो निकल चुके है और दही की कांटिती आप देख सकते हैं कितने से कितनी हो गई है अब हम इसको इस पोटली में से निकाल देंगे किसी बधन में यहां पर मइने जो है वह मैंने बधन मेंived कर दिया है अच्छे तरीके से साफ करके अब हम इसमें हाफ को यह जी हमारा जो next step है वो done हो गया है आप इसका texture देख सकते हो अब इससे जो है बहुत जबदसते इसका texture आ चुका है अब इसको अच्छे से हम साफ करेंगे अब कोई भी जो छोटा बरतन ले लेंगे जिसमें अच्छे से fix आ जाए quantity के हिसाब से हम इसको दुबारा उसके मलमल का कपड़ा रिखेंगे और दुबारा जो तमाम हमारा mixture है इसको हम उस बरतन में डाल देंगे जिसमें अच्छे से यह फेट हो जाए कि अब इसकी quantity बहुत थोड़ी हो गए थी तो यह छोटी बाउल में ही आ जाएगा तो मैंने इसको इसमें shift कर दिया है और उपर से again हम जो है वो cover कर देंगे कपड़े को फिर जी हम इसी के bowl के size का जो है मैंने यहाँ पर गत्ता काट लिया था उसको इसके अपर रखेंगे कि इसके अंदर जो मजीज एक्स्ट्रा पानी होगा वो भी इसके अंदर absorb हो जाएगा और उसके अपर कोई भी वेट रख देंगे ज और हम इसको निकाल लेंगे देन हम इसको इसको इसका इगता भी हटा देंगे और इसको कपड़े से निकाल लेंगे एंड डिशॉट कर लेंगे यह जी हमारी cream cheese बनके जो है वो ready हो चुकी है देखा आपकी कितने ही simple तरिके से just for two ingredients के साथ हमने homemade cream cheese ready की है texture आप देख सकते हो बहुत ही जबर्दस एकदम perfect texture आया है अब आप इसको अपने sandwiches में, bread के साथ, cakes में इसको यूज कर सकते हो I hope आपको यह homemade cream cheese की recipe है पसंद आई होगी if you like it then like and share and don't forget subscribe my channel मैं मिलती हूँ आपसे next video में, एक और recipe के साथ, द्वाओं में याद रखेगा, तब तक के लिए Allah Hafiz